दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Devesh. दोस्तों आज दीपावली के महापर्व की आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं। साथ में श्री चार्ट महालक्ष्मी जी से विनम्र प्रार्थना है कि वह अपनी कृपा दृष्टि हम सभी के ऊपर बनाए रखें, ताकि आने वाले समय में धन धान्य की झमाझम बारिश हम सभी के ऊपर होती रहे। अब दोस्तों आपको जानकारी है, नेशनल हाइड्रोजन मिशन आया था, एक दो साल हो गए हैं, बीस हजार करोड़ का मिशन है। उसी को लेकर पीएलआई स्कीम आ रही है। पूरे घटनाक्रम की साथ में निवेश के अवसरों की चर्चा करेंगे आज के वीडियो में, इसलिए आप अंत तक जुड़े रहिएगा, मजा आएगा। तो दोस्तों बीस हजार करोड़ में से छह हजार करोड़ की आ रही है पीएलआई स्कीम, और पीएलआई स्कीम में टारगेट किया जा रहा है दो चीजों को। पहला है इलेक्ट्रोलाइजर। शायद आपको जानकारी होगी कि इलेक्ट्रोलाइजर की मदद से पानी को तोड़ा जाता है, हाइड्रोजन मिलती है। अब यदि हाइड्रोजन का प्रोडक्शन हो गया तो साहब उसको नाइट्रोजन से मिला दो तो अमोनिया बन जाएगी। तो पहला हो गया इलेक्ट्रोलाइजर का प्रोडक्शन, उसके साथ साथ हाइड्रोजन के प्रोडक्शन के लिए भी पीएलआई आ रही है। अब ये जो हाइड्रोजन का प्रोडक्शन है उसमें सरकार की उम्मीद है कि केवल शुरुआती कुछ वर्षों में पीएलआई स्कीम का सपोर्ट देना पड़ेगा, फिर जो है हाइड्रोजन प्रोडक्शन की जो इंडस्ट्री है वो अपने पैरों पर खड़ी हो जाएगी। लेकिन पानी को तोड़ने वाले इलेक्ट्रोलाइजर को बनाने के लिए जो पीएलआई स्कीम है उसकी जरूरत थोड़ा लंबे समय तक पड़ेगी। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो इलेक्ट्रोलाइजर है ये केवल भारत में नहीं लगेगा, पूरी दुनिया में इसकी डिमांड होने वाली है। तो भैया छह हजार करोड़ की नई पीएलआई स्कीम तो आ गई, लेकिन निवेश के अवसर कहाँ मिलेंगे? तो दोस्तों उनकी चर्चा करने के साथ साथ ये जो पूरी हाइड्रोजन इकोनॉमी उभर रही है उसको हम लगातार कवर करते रहते हैं आपकी सेवा में। इसलिए आप Atmanirbhar इन्वेस्टर लिखकर यूट्यूब पर सर्च कर लीजिएगा, हमारे वीडियो तुरंत मिल जाएंगे। तो दोस्तों हाइड्रोजन में काम करने वाली तमाम कंपनियां हैं, आपको जानकारी है, अडानी है, अंबानी है। लेकिन भाई साहब ये जो कंपनियां हैं, जैसे कि जो नई कंपनियां हैं जो केवल हाइड्रोजन सेक्टर में काम करती हैं, उनका जो वैल्यूएशन है वो पहले ही महंगा हो चुका है, अनाप शनाप लेवल पे चढ़ी हुई है वो। तो सवाल उठता है कि भैया जी वाजिब दाम पे कंपनियां कहाँ मिलेंगी? तो दोस्तों हम जो है खरीदने बेचने की राय, टिप, रिकमेंडेशन नहीं दे रहे, सिर्फ एक अप्रोच बता रहे हैं कि हाइड्रोजन भैया जी गैस है, गैस को कंप्रेस करके सिलेंडर में भरना पड़ेगा। अब आप हमें बताइए कि दुनिया में कोई भी कंप्रेसर बिना बियरिंग के चल सकता है? तो आपको सिर्फ गूगल करना है कि भैया ऐसी कंपनी बता दो जिसकी बियरिंग हाइड्रोजन कंप्रेसर में लगती है। दो तीन कंपनियां हैं, एक एमएनसी कंपनी भी है। फिर आप उनका कर लीजिए फंडामेंटल एनालिसिस, तो आपको पता पड़ जाएगा क्वालिटी का। अब भैया आपने कंपनी तो पसंद कर ली, लेकिन अच्छी कंपनी को खरीदने का सुनहरा मौका कब आएगा वो पता चलेगा टेक्निकल एनालिसिस के जरिए। ये दोनों कलाएं दोस्तों सीख लीजिए। आज दीपावली का महापर्व है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी लिंक, उस पर क्लिक करके आप Atmanirbhar Investor Course जितने जल्दी ज्वाइन करेंगे उतने ज्यादा फायदे में रहेंगे। एक बार फिर से दीपावली की ढेरों शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय श्री राम।